इस question में हमसे पूछा गया है the point of intersection of these two curve दो कर्व आपको दिये हुए है एक तो है parameter t के form में और एक दूसरा curve है जो parameter s के form में इन दोनों का point of intersection निकालना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे parameter को remove करके curve की equation बना लेंगे जैसे इस वाले में y equals to 2t दिया गया है तो मैं यह बोल सकता हूं t की जगह हम y by 2 रख सकते हैं तो जो curve की equation बनेगी देखो t की जगह y by 2 रख दो इसमें तो y by 2 का whole square plus 1 यह आपकी curve बन गया और दूसरा है यह तो दिख रहा rectangular hyperbola होता है क्या x y equal to 4 बन रहा है दोनों को multiply जैसे ही करोगे s cancel हो जाएगा और 2 into 2 4 इन दोनों curve को आपको solve करना है किसी भी एक variable की value इसमें रख दीजिए y को रख दीजिए 4 by x तो x equal to y है आपका 4 by x 4 by 2 2 by x का whole square plus 1 तो कितना बन जाएगा x equal to 4 by x square plus 1 यानि यह कितना बन रहा है x cube x cube और यह minus x square minus 4 equals to 0 ज्यान से देखो x equals to 2 इसमें satisfy कर रहा है क्या 8 minus 4 minus 4 so x की value 2 इसको satisfy कर रही है और x अगर 2 है तो इस equation से हम बोल सकते हैं y भी क्या होगा 2 यानि जो point of intersection है वो क्या बन रहा है 2,2 that is option 2 clear